तो नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग भी खैर खैरियत से होंगे। जी तो नाज़रीन, मेरी एक सिस्टर की रिक्वेस्ट थी, आपकी जो डार्क सर्कल वगैरह होते हैं ना मतलब हमारे आइज़ के गिर्द ये वाली चीज़ तो उन पर ना हमें मेकअप करना बता दें कि उन पर हम मेकअप कैसे कर सकते हैं। यानी कि जब हम मेकअप करते हैं तो जो हमारा जो डार्क सर्कल वाला एरिया है वो ग्रे हो जाता है और वहाँ से जो बेस है हट जाती है या ख़राब हो जाती है। तो आप लोगों ने करना क्या है, आप लोगों ने किसी भी ब्रांड का <clears throat> कलर करेक्टर लेना है या मेरे पास है ये Cristine का professional paint stick orange colour में। तो आपके साथ मैंने पहले भी इसकी एक या दो दफ़ा वीडियो शेयर की है, तो आप लोगों ने ये आपको बाज़ार से कहीं से भी मिल जा मिल जाएगा। आप लोग इसके काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हैं। ये तो एक तो बात यह है कि हम इसको डार्क सर्कल पे यूज़ कर सकते हैं, दूसरी बात यह है कि हम इसको pigmentation पे, डार्क स्पॉट्स पे, इस तरह की चीज़ों पे अप्लाई कर सकते हैं। इसका फ़ायदा ये होता है कि जब जहाँ हमारी pigmentation यानी कि जहाँ छाइयाँ वगैरह भी होती हैं या डार्क स्पॉट्स भी होते हैं जो हमारी स्किन पर, ये उनको हाइड यानी कि उनको छुपाने में मदद देता है मेकअप में। और वहाँ से आपकी जो बेस है ना हटती है, ना ख़राब होती है, ना ग्रे होती है, बिल्कुल वैसी ही बेस रहेगी जैसी आपकी दूसरी स्किन पर है। ये देखिए मैं आपको इसको थोड़ा सा लगाने का मेथड समझा देती हूँ। ये मैंने थोड़ा सा फिंगर पे लिया है, तो ये देखें जी, आप लोगों ने इस तरह इसको dark circles पे अपने पे लगा लेना है। इस तरह से जो आपकी जो dark सर्कल के पास जो बेस होती है ना हमारी वहाँ से ग्रे होगी, ना ख़राब होगी और ना ही वहाँ से बेस हटेगी। अगर आप लोगों के ये ऊपर वाले हिस्से पे भी मतलब ब्लैक कलर में हो गया है डार्क सर्कल की वजह से, तो आप लोग इसको ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह जो हमारी बेस है वो पूरी जो स्किन की है वो इक्वल होगी और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। आप लोगों ने आइज़ के ऊपर भी इसको अप्लाई कर लेना है। और मेरी एक बात याद रखें, जब आप लोग कोई भी बेस बनाते हैं किसी भी ब्रांड की, तो आप लोग आइज़ की भी आई बेस भी बनाया करें। आइज़ मेकअप करने से पहले उसकी आइज़ बेस बनाना बहुत ज़रूरी होता है, जैसे कि हम दूसरी स्किन की बनाते हैं, मतलब अपनी पूरे फेस की बनाते हैं। इस तरह मेरे पास ये देखें एन एस का थर्टी सिक्स नंबर है, मैं ये अप्लाई करूँगी। आपके पास जो भी आप बेस यूज़ कर रहे हैं जो आपको सूटेबल है आपकी स्किन पर, तो आप लोगों ने वो ले लेनी है। तो उस पहले हमने ये कलर करेक्टर यूज़ करना है जिनका डार्क सर्कल का मसला है, तो उसके बाद ये हमने ये वाली बेस यूज़ की है और मैं इसको अप्लाई करूँगी। ये देखें आइज़ के ऊपर भी मैं इसको अप्लाई करूँगी। और आइज़ बेस, आइज़ मेकअप करने से पहले आइज़ बेस बनाना बहुत ज़रूरी होता है। इस तरह जो आपका मेकअप है वो पूरी स्किन का इक्वल होगा। ये देखिए जी, अगर गर्मियाँ हैं मतलब जिनकी ऑयली स्किन है, तो आप लोगों ने करना क्या है, उसके बाद आप लोगों ने शेफर लाजमी लेना है किसी भी मतलब जो आपको आपकी स्किन पर सूट करता है। मेरे पास नंबर फोर्टीन है, मेरी स्किन के मुताबिक है। आप लोगों को ये भी बाज़ार से कहीं से भी आसानी से मिल जाएगा, किसी मॉल में से मिल जाएगा, मार्केट में से भी मिल जाएगा। जो शेफर होता है, शेफर की वजह से जो हमारी बेस है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती, ना फटती है और ना ही वहाँ से ये हटेगी और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, ना ही ग्रे होगी। आपने इसके ऊपर शेफर अप्लाई कर लेना है। और आपने ये देखें सिर्फ जो हमारी तीन चीज़ों से है वो बेस काफ़ी ज़्यादा सूटेबल हो चुकी है।
ये आप दोनों आइज़ में डिफरेंस देख सकते हैं, यानी कि जिसकी मैंने, इसकी मैंने इस आइज़ की बेस बनाई है और इसकी मैंने बेस नहीं बनाई। तो नाज़रीन, इस तरह आप लोग जो है अपने जो dark circles हैं अपने इस तरह अपने मेकअप के ज़रिए छुपा सकते हैं। ये तो नाज़रीन, ये थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। मैं नई नई वीडियो देखने के लिए मैंने सब्सक्राइब किया करें, लाइक किया करें और शेयर भी किया करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। और ये जो कलर करेक्टर है वो आप लोग लाजमी यूज़ किया करें, जिनका गंदमी रंगत है या जिनका मतलब छाइयों का मसला है। मैं बार बार वही बात रिपीट करती हूँ, जिनका डार्क सर्कल का मसला है वो लोग भी लाजमी इसको यूज़ किया करें। इस तरह आपकी जो बेस है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। अगर आपके पास ये ये मौजूद नहीं है तो आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं और ये ये आपकी जो बेस है उसको लॉन्ग लास्टिंग भी बनाता है। और अपनी दुआ में याद रखा करें। अल्लाह हाफिज़।